कहते हैं ना, अकल तो आई पर सब कुछ खत्म होने के बाद। Armenia अजरबैजान के बॉर्डर पर युद्ध जैसे माहौल है, गोलाबारी भी चालू हो चुका है, या कह सकते हैं कि जंग शुरू हो चुकी है। अब इस जंग में भारत का क्या रोल होगा? दूसरी बात यह है कि Armenia ने दो बड़ी गलतियां की हैं। उन दो बड़ी गलतियों को कितनी जल्दी Armenia सुधार पाएगा? उनमें से पहली गलती तो जो किया सो किया, लेकिन दूसरी गलती वही गलती है जो गलती भारत ने भी किया है। आखिर Armenia और भारत ने ऐसी कौन सी गलती की है? और भारत के अरबों डॉलर भी दांव पर लग गए हैं। लेकिन इस बार की जो ये लड़ाई होगी, ये लड़ाई अजरबैजान के लिए आसान नहीं होने वाली है, क्योंकि एक तरफ से Armenia और दूसरी तरफ से ईरान तैयार बैठा है। जानेंगे भारत अपने अरबों डॉलर को बचाने के लिए दूसरा उपाय क्या कर रहा है। इस पूरे युद्ध में कहीं ना कहीं एक तरफ इजराइल, दूसरी तरफ भारत, तीसरी तरफ ग्रीस, चौथी तरफ ईरान और पांचवी तरफ Armenia, अजरबैजान, छठी तरफ तुर्की, सातवीं तरफ पाकिस्तान। ये कई सारे देश एक जगह आपको देखने को मिलेंगे। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। 2020 की लड़ाई तो सबको याद है। नागोर्नो काराबाख के एक बड़े भूभाग पर कब्जा कर लिया अजरबैजान ने। बहुत खुश रहा अजरबैजान, और अजरबैजान के साथ साथ तुर्की के अर्दोगन भी बहुत ज्यादा खुश नजर आए। तीन तिकड़ी पाकिस्तान, अजरबैजान और तुर्की की काम आ गई और अजरबैजान को हार मिली। लेकिन आपको बता दें, ये तीन तिकड़ी भी कुछ नहीं बिगाड़ पाती Armenia का, अगर Armenia ने बड़ी गलती नहीं की होती तो। और इस गलती का एहसास Armenia को अब जाकर हुआ है। Armenia के पास फाइटर जेट पड़े थे, लेकिन पायलटों के पास ट्रेनिंग नहीं। जो फाइटर जेट थे उनके लिए मिसाइलें नहीं थी। और जब सीएसटीओ एग्रीमेंट साइन हुआ और Armenia ये सोचकर बैठा हुआ था कि रूस हमें बचाने के लिए आएगा, उस सीएसटीओ की दुहाई देने के लिए जब Armenia रूस पहुंचा तो रूस ने कहा, काहे को नागोर्नो काराबाख तो एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा है, यूएन में पड़ा हुआ है, इस मामले में हम आपकी मदद नहीं करेंगे। फिर भी रूस आया और रूस ने यहाँ पर शांति समझौता करवा दिया। जितना भूभाग अजरबैजान ने कब्जे में ले लिया काराबाख का, वो भूभाग चला गया अजरबैजान के हिस्से में। अब अजरबैजान ने चालाकी दिखानी शुरू। Armenia और नागोर्नो काराबाख के बीच में ये जो देख रहे हैं लैचिन कॉरिडोर, ये कॉरिडोर जिंदा और इसके जरिए मानवीय सहायता, ये जो ट्रक देख रहे हैं, इन ट्रकों में भर भर कर Armenia भेजता था नागोर्नो काराबाख। अजरबैजान को लगा कि नहीं नहीं, कनेक्शन पूरी तरीके से काटो, पहले इस भूभाग का कनेक्शन पूरी तरीके से हटाओ। और अजरबैजान ने यहाँ एक चेक पॉइंट बिठा दिया। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, इस तरीके से चेक पॉइंट बिठा दिया गया, यानी कि इसे ब्लॉक किया गया। हम जिसे चाहेंगे उसे ही घुसने देंगे, हर किसी को घुसने नहीं देंगे। चलो, यहाँ तक लड़ाई थी Armenia और अजरबैजान के बीच में, लेकिन अजरबैजान को खुंदस ईरान से भी है और कहीं ना कहीं भारत से भी है। अजरबैजान, तुर्की, इन लोगों ने बहुत अच्छे से डिसीजन लिया, बहुत अच्छे से डिस्कस किया और समझा कि देखो भारत को भी रोकना होगा। भारत इस वक्त बहुत ज्यादा हथियारों की सप्लाई कर रहा है Armenia को, तो ऐसा करते हैं कि एक तीर से कई शिकार करते हैं। और अजरबैजान ने क्या किया, एक छोटा सा मूव चला और उसका असर भी देखने को मिला। आपको बता दें, Armenia और भारत के बीच इस वक्त पिनाका रॉकेट, कल्याणी, बहुत सारी डील भी चल रही है और अजरबैजान प्रोटेस्ट कर चुका है कि भारत गलत कर रहा है। हालांकि अजरबैजान को सबक सिखाने के लिए भारत के पास इससे अच्छा रास्ता और कुछ नहीं है। अब अजरबैजान को भारत को भी सबक सिखाना था और ईरान को भी सबक सिखाना था। ऐसे में अजरबैजान ने क्या किया, जेंगजूर, ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये एक कॉरिडोर है जो ईरान को Armenia से जोड़ता है और और Armenia से फिर बाकी यूरोप। इस कॉरिडोर को बंद करने की बात कहनी शुरू कर दी। अब इससे भारत कैसे प्रभावित होगा? भारत ऐसे प्रभावित होगा कि जो चाबहार पोर्ट है, उस चाबहार पोर्ट के बाद ईरान के रास्ते, जेंगजूर कॉरिडोर के रास्ते यूरोप पहुंचने का प्लान था। ईरान ने कहा कि ये मत करना गलती, ये गलती तुम्हें महंगी पड़ेगी अगर तुम ऐसा करोगे तो। पर अभी क्या हालात हैं? अभी हालात ये हैं कि Armenia और अजरबैजान के बॉर्डर पर गोलाबारी शुरू हो चुकी है। पहले ड्रोन से हमले हुए और उसके बाद गोलाबारी शुरू हो चुकी है। यूरोपीय यूनियन का ये आर्टिकल देख सकते हैं, ये कहते हैं कि नागोर्नो काराबाख को जोड़ने वाले लैचिन रोड को खोल दो, लेकिन अजरबैजान नहीं मानता है और इस वक्त Armenia के चार सिपाही मारे जाते हैं। अब जाकर Armenia के पीएम नाराज होकर, गुस्सा होकर, बौखला कर कहते हैं कि हमारी पहली गलती थी, हमने रूस पर भरोसा किया, रूस पर हमें भरोसा नहीं करना था, हमने सीएसटीओ साइन किया और हमें लगा कि रूस हमें बचाने के लिए आएगा, लेकिन रूस हमें बचाने नहीं आया। रूस के इरादे इस क्षेत्र के लिए अच्छे नहीं दिख रहे हैं, हमारे फेवर में नहीं दिख रहे हैं। दूसरी बात जो उन्होंने कही, वो दूसरी बात भारत के लिए बेहद खास है और भारत इसे समझ गया। दूसरी बात उन्होंने कही कि हमारी दूसरी सबसे बड़ी गलती कि हमने निन्यानवे दशमलव नौ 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 प्रतिशत हथियार, गोला बारूद सब कुछ रूस से खरीदे। आज रूस खुद Ukraine युद्ध में फंसा हुआ है।
और हमें अपग्रेड की ज़रूरत है, स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत है, गोला बारूद की ज़रूरत है और हमारे पास कुछ नहीं है। वैसे आपको बता दें, Armenia जागा, लेकिन जागने में Armenia को वक्त लगा। Armenia अब जाकर भारत से बात कर रहा है, अलग अलग देशों से हथियार लेने की कोशिश कर रहा है, भारत से पिनाका, कल्याणी और ब्रह्मोस की बात कर रहा है, तो और भी कई देशों से बातचीत कर रहा है। और भारत की बात करें तो भारत क्या कर रहा है, भारत जो हथियार Armenia को सप्लाई करना है कर रहा है। हाल ही में अजीत डोभाल मिले हुए थे Armenia के एनएसए से। ये जो तस्वीरें देख रहे हैं, दोनों के बीच रिश्ते अच्छे चल रहे हैं, पर इसके अलावे हमें भी अजरबैजान का तोड़ निकालना था और वो तोड़ हमने निकाला ग्रीस में। ग्रीस में जो तीन पोर्ट की डील हो रही है, वो डील खास तौर पर इसलिए हो रही है कि चाबहार पोर्ट अगर किसी भी तरीके से बंद होता है तो हमारे पास ऑप्शन हो यूरोप तक पहुंचने का दूसरा रास्ता भी हो। अब ये जो युद्ध होगा, ये युद्ध कैसा होगा तो आपको बता दें, इस बार ऐसा हो सकता है कि अजरबैजान के साथ वो कहावत फिट बैठ जाए कि चौबे गए थे छब्बे बनने और दुबे बनकर लौटे। क्यों? क्योंकि ईरान नहीं चाहेगा कि कभी भी चाबहार का सीन क्लोज हो। ईरान ने खुली धमकी भी दी है कि तुम ऐसा करने की कोशिश न करना। एक तरफ से Armenia की तरफ से जवाब आएगा तो वहीं दूसरी तरफ से ईरान की तरफ से भी जवाब आएगा। और तीसरी बड़ी बात, अगर Armenia के पास निन्यानवे दशमलव नौ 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 प्रतिशत हथियार रूस के हैं तो भारत के पास भी सत्तर प्रतिशत हथियार रूस के थे और इनमें से बहुत सारे ऐसे हथियार हैं जिसके स्पेयर पार्ट्स भारत खुद बनाता है। तो कहीं ना कहीं Armenia के लिए सप्लाई भी पहुंचेगा भारत से। खैर, अगर ये युद्ध होता है तो ये युद्ध एक बार फिर से नई दिशा की तरफ चला जाएगा। खैर, यहाँ पर आपको इजराइल भी देखने को मिलेगा। ईरान के खिलाफ इजराइल अजरबैजान को मदद जरूर करेगा। तो हो सकता है हथियारों के मामले में भारत और इजराइल भी इस जगह पे एक दूसरे के आमने सामने दिखे। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।